हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सबकी जो पढ़ाई है वो ठीक तरीके से चल रही होगी और जो यूपीएसआई के Result के लिए वेट कर रहे हैं उनकी जो Running है वो बेहतर तरीके से चल रही होगी। इस वीडियो में हम बात बात करने वाले हैं कि यूपीएसआई का जो Result है वो कब तक आ जाएगा, cut off क्या रहेगी और अभी तक जो आपने डेट सुनी है बहुत सारी, जैसे कि पंद्रह तारीख, फिर अट्ठाईस तारीख, उससे पहले बीस तारीख, यानी कि मार्च के अंदर आपको Result जो है देखने के लिए मिल जाएगा, ऐसा आपने सुना होगा बहुत से वीडियोस में। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब पर बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो कल की डेट में यूपीएसआई से ये Result की जो इनकी ये ऑफिशियल ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर तीन जो हैं नोटिस इन्होंने जारी किए थे, जो कि इन्होंने फॉर्म फिल के लिए नोटिफिकेशन डाला था, उनके लिए इन्होंने फ़ी के बारे में बताया है कि जो लास्ट डेट है वो आपकी ये है। या ले, लेकिन ये तीनों नोटिस जो हैं ये यूपीएसआई से रिलेटेड नहीं है, ये अलग नोटिफिकेशन है, अलग जॉब्स के लिए, तो इनसे हमारा कोई मतलब नहीं है। अगर मैं बात करता हूँ यूपीएसआई के Result के बारे में, तो मैं आपको इस वीडियो में फिर से यही बात कहूँगा कि अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है, ना ही कोई अभी तक डेट फाइनल हुई है कि आपका जो Result है वो कब तक आएगा। हाँ, ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आपका जो Result है वो होली के बाद, यानी कि आप मान के चल सकते हैं कि मार्च के अंदर जो आपका मार्च के अंदर जो आपका Result है वो ज़रूर से ज़रूर आ जाएगा और अप्रैल के अंदर आपकी डीवीपीएसटी होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। इसके अंदर यही आपको समझना है कि होली से पहले Result आने की कोई भी संभावना नहीं है और होली के बाद तुरंत बाद आने की भी कोई संभावना नहीं है, लेकिन हाँ, मार्च मार्च के लास्ट वीक में आपका Result जो है वो पब्लिश किया जा सकता है। ये हंड्रेड हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, क्योंकि इसके अंदर यूपीएसआई की जो भर्ती है ये काफ़ी लेट हो चुकी है ऑलरेडी इलेक्शंस की वजह से। तो अब इसमें और डिले ना करते हुए मार्च के लास्ट तक आपको Result जो है देखने के लिए मिल जाएगा और अप्रैल के अप्रैल के लास्ट तक आपको अप्रैल के लास्ट तक आपको DVPST की डेट भी देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आपके मार्क्स इसके अंदर, मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा अभी लास्ट में वीडियो के एंड में, तो आप उससे अपने मार्क्स जो हैं वो टैली कर लीजिएगा। अगर आप उसके अराउंड एक दो नंबर या एक दो सवाल कम है तो भी आप ट्रेनिंग के लिए जो है लगे रहिए, क्योंकि पहली लिस्ट के अंदर जो है वो बीस हज़ार कैंडिडेट आने हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर से दस हज़ार या नौ हज़ार पाँच सौ कुछ जो कैंडिडेट हैं वो पास हो जाए। सेकंड लिस्ट भी आ सकती है, तो आप उसके लिए भी प्रिपेयर रहें। तो अगर मैं बात करता हूँ इसकी कट ऑफ क्या रह सकती है, तो कट ऑफ जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आप मान के चलिए कि 105 से 110 के बीच में आपके मार्क्स होने चाहिए। अगर मार्क्स नहीं, सॉरी, आपके जो क्वेश्चन हैं वो इतने ठीक होने चाहिए, यानी कि आपके अगर मार्क्स की बात करता हूं तो 250 प्लस आपके मार्क्स होने ही चाहिए अगर आप जनरल में हैं तो। अगर मैं बात करता हूं ओबीसी की, इसके अंदर ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो आपके अगर 240 प्लस मार्क्स आ रहे हैं, ये रॉ मार्क्स की मैं बात कर रहा हूं, नॉर्मलाइजेशन के बाद ये आंकड़ा जो है वो बदल सकता है, यानी कि आप मान सकते हैं कि इसके अंदर से आप प्लस माइनस फाइव या फिर सेवन आप कर सकते हैं, क्योंकि इतना अंतर नॉर्मलाइजेशन के बाद हर शिफ्ट में देखने के लिए मिल सकता है। जो हार्ड शिफ्ट होगी उसमें ज़्यादा मिल सकता है और जो इजी शिफ्ट होगी उसके अंदर नहीं मिलेगा इतना ज़्यादा, तो कम होने के चांसेस उतने नहीं हैं इस बार, क्योंकि एग्ज़ाम का जो लेवल है वो सभी शिफ्ट के अंदर नॉर्मली रहा है, मतलब इक्वली लेवल रहा है। किसी भी शिफ्ट के अंदर ऐसा नहीं है कि इसके अंदर तो मैं 160 में से 160 कर देता और इस शिफ्ट में मुझे 100 सवाल करने भारी हो गए, तो ऐसा किसी भी शिफ्ट में नहीं है। सभी का जो लेवल है वो 19-20 का ही अंतर है। और कुछ हो कि अगर मैं एग्ज़ाम की बात करता हूँ तो हिंदी हिंदी टफ है तो उन्होंने मूल विधि को जो है हल्का रख रखा है, लेकिन किसी एग्ज़ाम की अगर मूल विधि थोड़ी सी टफ है तो उन्होंने हिंदी को नॉर्मल पूछा है। और अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस की जो है वो ओबीसी ओबीसी के बराबर ही कट ऑफ जाएगी आपकी, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि ईडब्ल्यूएस की जो वैकेंसी हैं वो भी कम होती हैं और जो कट ऑफ इसकी जाती है वो ओबीसी के बराबर ही जाती है। अगर मैं बात करता हूँ एससी एसटी की, तो एससी एसटी में अगर आप, पहले मैं गर्ल की बात करता हूँ, अगर आप गर्ल हैं तो अगर आपने सारे क्राइटेरिया फुलफ़िल कर दिए हैं, क्राइटेरिया फुलफ़िल का मतलब है कि अगर आपके 200 प्लस मार्क्स हैं और आपके 80 प्लस क्वेश्चन अगर सही हैं तो आपने क्राइटेरिया फुलफ़िल कर सकते कर दिया है, तो हो सकता है कि आप जो है जो कट ऑफ है वो क्लियर कर जाएं। लेकिन अगर आपके 90 प्लस मार्क्स हैं एस सी एस टी में तो आप जाहिर सी बात है कि Running के लिए बुलाई जाएंगी। वो अब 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 मैं बात करता हूँ बॉयज़ के बारे में। तो बॉयज़ के अंदर एससी और एसटी में ज़्यादा अंतर नहीं होगा, दो तीन सवालों का अंतर होगा। तो अगर मैं इसकी कट ऑफ के बारे में आपको बताता हूँ तो 90 के आसपास, 90 के आसपास अगर बॉयज़ के सवाल जो हैं वो सही हैं एससी एसटी में तो वो Running की तैयारी कर सकते हैं। रॉ मार्क्स की मैं बात कर रहा हूँ, अभी रिवाइज आंसर की है, रिवाइज आंसर की है वो भी आएगी और आपका जो है नॉर्मलाइजेशन भी होगा, तो जाहिर सी बात है ये जो आंकड़ा है ये बदल सकता है। नॉर्मलाइजेशन के बाद आपको इंक्रीमेंट ज़रूर मिलेगा, चाहे पाँच नंबर का मिले चाहे दो नंबर का मिले, लेकिन इंक्रीमेंट आपको ज़रूर मिलेगा। मैंने इस वीडियो में आपको कट ऑफ भी बता दिया, Result आपका कब तक आ सकता है ये मैंने आपको बता दिया। मार्च के आपका एंड में आपका Result जो है वो आ सकता है, होली के बाद यानी कि बीस तारीख के बाद आपका Result आपको कभी भी देखने के लिए मिल सकता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.